नमस्कार आप देख रहे कबीर नीज और मैं हूँ आपके साथ जितेंदर कमल देश में बढ़ रही कोरोना संक्रमण की रफ्तार के बीद सुप्रीम कोर्ट में एक और याजका दाखिल की गई है इस याजका में कोरोना संक्र से निपटने के लिए केन सरकार की नीतियों पर सवाल उठाए गए है और दाखिल याजका यह दावा करती है कि कोविट टीका करण में भी भस्ता चार है इस टीका करण अभ्यान में 32,000 करोड रुपए का घोटाला हुआ है सुप्रिम कोर्ट में यह द्याश्ट का दायर करने वाले ब्यक्ति हैं वकील दीपक आनन्द मसीए दीपक आनन्द ने कहा कि पश्मी देशों में कोरोना की वैक्सीन तयार कर ली गई है लेकिन उनकी लागत और कीमत 150 से 250 रुपए से ज्यादा नहीं है वहीं देश में यह वैक्सीन आम लोगों को 600 रुपए तक में अब जब 18 साथ से ज्यादा उम्र वाले लोगों को वैक्सीन लगने वाली है तो कीमत भी बढ़ गई है एक अनमान के मुताबिक अब 80 करोन लोगों को टीके की खुराक लगनी है ऐसे में टीकी का कीमत का हिसाब लगाया जाए तो 32 हजार करोन रुपए का घोटाला सामने आता है याजका करता ने कहा कि प्रधान मंतरी मोदी ने नेशनल साइंटिटिक फोर्ष तो बना ली लेकिन फरवरी ये मार्च में उसकी एक भी वैठक नहीं गी ऐसा इसलिए क्योंकि कुछ राज्यों में विधान सभा चुनाओ जारी थे इसके अलावा याजका में यह भी कहा गया कि अमेर्की राष्ट पती को भी पूरे देश में लागडाउन लगाने का इदिकार नहीं है लेकिन भारतिय प्रधान मंतरी को है याजकार करता ने कहा कि प्रधान मंतरी ने देश में लागडाउन लगा कर भी देख लिया लेकिन इससे कुछ भी हासिल नहीं हुआ याजका में कहा गया है कि तमस्या संसादनों से ज़्यादा सरकारी नीतियों की रही है वकील दीपक आनन मसीह ने कोर्ट में अपील की है कि सरकार को सही नीतिया बना कर उन पर अमल करने का आदेश दिया जाए तो आपने देखा ना कि कोर्ट में भी याजका दैर हो चुकी है वैक्सिनेशन में धस्टाचार को लेके इससे पहले पहले वीडियो में हमने आपको यह दिखाया था कि किस तरीके से रिम डिसीवर के इंजेक्शन को हम थाई सो से तीन सो रुपए में प्राफ्ट कर सकते हैं लेकिन सरकार की नीतिया शायद वहाँ भी गलत थी बने रही है ऐसी और भी खुलासे और अच्छी ख़बरों के लिए कभी नीज के साथ मुझे दीजिये इजाज़त ना